बुलेट ट्रेल एक बड़ा शहर से लगा हुआ एक छोटा सा गाउं था उस गाउं में पन्ना लाल लाम का एक दूद बेचने वाला रहता था वो हर रोज सुबे सुबे आईने के सामने खड़े होकर मूँ को पाउडर से ढख देता फिर सर पे जल लगा लेता फिर अपने साइकल पर दूद लेकर वो घर घर जाके बेच आता क्यों इतना चिकना बनता रहता है सुबे सुबे इतना मेक अप लगा के घुम रहा है मुझे सिने में हमें मौका नहीं मिला ना इसलिए सुबे सुबे दूज बेच रहा हूँ वरना हर रोज टिकेट लेके मौर्निंग शो देखने जाती मुझे पन्नालाल के पास तीन एकर बंजर जमीन था जिसमें एक घास भी नहीं उपता कुछ साल बाद भयंकर रियल एस्टेट भूम आया और शहर गाउं तक पहुँच गया पन्नालाल के जमीन के पास ही बड़ा सा अपांटमेंट बनने लगा और इससे पन्नालाल का जमीन का डिमैंड बढ़ गया एक बड़ा सा रियल एस्टेट कमपनी ने पन्नालाल का जमीन 30 करोड रुपे में खरीद लिया तो रातो रात पन्नालाल करोड पती बन गया उसने बड़ा सा बंगला खड़ा कर लिया और कार भी खरीद लिया एक दिन उसने सोचा अरे मेरा हीरो बनने का ये सबसे अच्छा टाइम है मुझे कोई सेंचुरी फॉक्स वेगर नहीं चीए मेरा खुद का सिनिमा मैं खुद ही बना लूँगा उसने मुंबाई से राइटरों को और डाइरेक्टरों को बुलाया उन लोगों ने उसे कहानिया सुनाई उनके उल्टे सीदे कहानी सुनकर इसका दिमाग खराब होता था एक दिन उससे मिलने सुमन शट्टी नाम का एक डाइरेक्टर है सर इस कहानी का टाइटल है बुलेट ट्रेन हीरो इनको विलेंस किड़नाप करके बुलेट ट्रेन में ले जाएंगे हीरो बुलेट ट्रेन का पीछा करके हीरो इनको किस तरह से बचाता है इसी पर कहानी आधारित है, कहकर उसने पूरी कहानी बताई पन्नालाल को कहानी बड़ा पसंद आया अरे, ये तो रजिनीकान स्टाइल में है, कल से शुटिंग शुरू कर दो आपने क्या सुचा, हीरोईन किसको होना चाहिए? कोई नई लड़की होगी तो अच्छा होगा, अब मेरे साथ कोन सी बड़ी हिरोईन काम करने वाली है? अरे, ये क्या सर, ये क्या बोल रहे है, पैसा फेको तमाशा देखू वैसे भी, आपका कद काटी नाक नक्षा तो ठीकी है, रुख जाईए, मैं करीना को सेट कर लेता हूँ पर करीना के लिए पांच करोड एडवांस भी देना पड़ेगा, सोच लीजिए पन्नालाल बड़ा खुश हो गया, चेक पर साइन करके उसे दे दिया आर्ट डाइरेक्टर, कारपेंटर और वेल्डरों को लेके बुलेट ट्रेन बनाने लगा कुछ दिन बाद शूटिंग चालू हो गया पन्नालाल बड़ा खुश हो के, मेक अप करके, ड्रेस प्रेस पहन के, सेट पर आप पहुँच है हीरोईन को देखके वो दंग रहे गया अरे ये क्या भई, तुमने कहा था करीना कपूर हीरोईन है, अब ये किसी और को दिखा रहे हो, पांच करोड एड़वांस मिलिया अरे सर, इसका नम भी करीना है, पर फरक इतना है, ये करीना कपूर नहीं, करीना गफूर है इसी नाम के वज़े से कही लोगों ने इसे सिनमा में ले लिया, इनके डेट्स मिल गया है, ये ही बड़ी बात है, वैसी भी आपके साथ इससे बड़ी हीरोईन काम भी नहीं करेगी, चलिए चलिए पन्नालाल दंग रहे गया, पर फिर भी वो बुलेट ट्रेन के लिए ढूणने लगा, आट डाइरेक्टर को बुला कर उसने पूछा, अरे बुलेट ट्रेन में सीन था ना, बुलेट ट्रेन है कहाँ हाँ सर, वहां रखा है, कहकर उसने ट्रेन के तरफ इशारा किया, वहां एक ठेले पर बुलेट ट्रेन रखा हुआ था, बन्नालाल चौक गया क्या, ये बुलेट ट्रेन है, तुमने पाच करोड लिये थे, ये कहकर कि जपान की तरफ ट्रेन बनाओगे ये मिनियेचर ट्रेन बनाने में ही, आपने जो दिया था, उससे ज़्यादा खर्चा हुआ है, कारपिंटर के लिए, वेल्डर के लिए, और उस ठेले वाले के लिए, बहुत खर्चा हुआ है डाइरेक्टर साब ने कहा है, कि ग्राफिक्स में कवर कर लेंगे ये सारी बाते पन्नालाल को कुछ समझ में नहीं आ रहा था इतने में डारेक्टर ने आके पन्नालाल से कहा सर इस सीन में हीरोईन को विलेन लोग किड्नाप करके ले जा रहे बुलेट ट्रेन में और आपको दोड़के बुलेट ट्रेन का पीछा करना है यही सीन है अरे हीरोईन ट्रेन में कहा है? वहां बैटे छत्री के नीचे जूस पी रही है इसे ही तो सिर्मा केते आपको सोचना पड़ेगा कि उस ट्रेन के अंदर हीरोईन है इसके बाद डायरेक्टर कैमरा के पीछे जाकर बोला एक्शन पन्नालाल उस बुलेट ट्रेन के पास से भागने लगा वो ठेले पर बुलेट ट्रेन को पीछे चोड़के आगे निकल गया कट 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 सर बुलेट ट्रेन कितना थेजी से निकलता है आप उसको पीछे चोड़के आगे कैसे निकल सकते थोड़ा देख के किजिए क्या ये बुलेट ट्रेन है और मुझे इस से आइस ते दोड़ना पड़ेगा। कितने में डारेक्टर ने चिलाया। एक्शन। पन्नालाल ने एक ही जगा पर खड़े होकर दोड़ने का एक्टिंग किया। सूपर सर ऐसे ही करते रहे है। दूसरे दिन डारेक्टर ने कहा। सर आज का सीन ऐसा है बुलेट ट्रेन आपके तरफ आ रहा है। आपने जांग पीटा पस ट्रेन दरदर करके पीछे चला गया। डारेक्टर कैमरा के पास खड़ा हो गया। फिर उसने सेट असेस्टेंट से कहा हीरो के जांग पीटते ही उस ठेले को जल्दी जल्दी पीछे की दरफ खीच लेना। अलर्ट रहना तुम सब समझ गया। फिर जैसे ही पन्नालाल ने जांग पीटा। उस ठेले को उन लोगों ने पीछे खीच लिया। हर रोज production manager आकर खाने का बिल, रहने का बिल और आने जाने का बिल दे जाया करता। हिसाब देखकर पन्नालाल का दिमाग चकरा आ जाता। इस तरह उस cinikal पर करोड़ रुपे खर्चा हो गया। किसी भी तरह pus सिनमा बन गया। पन्नालाल के सारे पैसे खतम हो गये थे, सिर्फ उसका बंगला बज गया थे एक दिन बंगले के सामने डायरेक्टर ने कहा सर, सिनमा तो बढ़िया बने, अब इसका पब्लिसिटी करना पड़ेगा उसके लिए हमें दो करोड खर्चा करना पड़ेगा पन्नालाल घूमके घर के तरफ देखा, फट से घर गायब हो गया कुछ दिन बाद वो सिनमा रिलीज हो गया पन्नालाल सिनमा हॉल पहुँच गया सिनमा हॉल में उसके इलावा सिर्फ चार-पाच लोग और थे वो हॉल को देख रहा था कि लोग क्यों नहीं आ रहे थे सिनमा खतम हॉने के बाद पन्नालाल थेटर के बाहर एक माइक पकड़ कर एक दर्शक को रोक के पूछा आपको सिनमा कैसा लगा उस आदमी ने उसे देख कर पूछा तुम ही सिनमा के हीरो हो ना पन्नालाल ने छाती फुला के कहा हाँ मैं ही हूँ अच्छा किया न मैंने उसने खीच के चाटा मारा क्यारे तू हीरो है और वो बुलेट ट्रेन है इतनी जूरत ऐसे सिनमा निका ली मेरे टिकेट के पैसे वापस दे वरना काट के टुकड़े कर दूँगा झाल